सो, जैसा कि हमने परसों मॉड्यूलेशन के मॉड्यूलेशन इंडेक्स के बारे में पढ़ा था और हमने देखा था कि आ, बहुत सारे टाइप्स के मॉडल ये होते हैं modulations like under modulation under modulation में आ, क्या होता है म्यू का वैल्यू ओवर में क्या होता है और क्रिटिकल में क्या होता है। जरा चैट बॉक्स में लिखो। अंडर में क्या होता है ओवर में क्या होता है क्रिटिकल में क्या होता है। ओके गुड सो जो मैंने अभी सिग्नल बनाई है देखो इसमें अगर हम मॉड्यूलेशन इंडेक्स की बात करें इसमें मॉड्यूलेशन इंडेक्स जो है मैसेज सिग्नल का मैक्सिमम एम्पलीट्यूड यहाँ पे मैंने रखा है 0.5 सो that is 0.5 और जो कैरियर है उसका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है 1 तो 0.5 डिवाइड बाय 1 is 0.5 1 से कम होगा 1 से कम होगा तो अंडर मॉड्यूलेशन ठीक है? तो अब आप जैसे देख रहे हो जो पहली वाली वेव है वो मेरी मैसेज सिग्नल है। मैसेज सिग्नल जो दूसरी है वो कैरियर है। अब मुझे मॉड्यूलेटिंग सिग्नल पहले मुझे बताओ जरा कैरियर का कैरियर का पॉजिटिव एनवेलप क्या है और नेगेटिव एनवेलप क्या है वो चैट बॉक्स में बताओ। कैरियर का पॉजिटिव एनवेलप क्या है और कैरियर का नेगेटिव एनवेलप क्या है वो मुझे बताओ चैट बॉक्स में। कैरियर का पॉजिटिव एनवेलप क्या है? Positive envelope is plus one negative envelope is minus one good अच्छा मुझे बताओ मैसेज का पॉजिटिव एनवेलप क्या है? मैसेज का पॉजिटिव एनवेलप क्या है? ओके गुड ठीक है फिर। अब देखो मॉडुलेटेड सिग्नल कैसे बनाते हैं। सबसे पहले ये मेरा पहला वाला मेरा मैसेज है और दूसरा मेरा कैरियर है। उसके बाद मॉड्यूलेटिंग सिग्नल कैसे बनाते हैं? मॉड्यूलेटेड देखो सबसे पहले अब देखो ये मेरी जीरोथ लाइन है, जैसे यहाँ पे ये जीरो है, यहाँ पे ये जीरो है। उसके बाद मुझे देखना है कैरियर का एम्पलीट्यूड कितना है। ध्यान से सुनिएगा, कैरियर का एम्पलीट्यूड कितना, पहले मैं यहाँ से प्रोजेक्शंस लाता हूँ। अब जैसे परसों क्वेश्चन था बहुतों को कि why do we prefer uh, under modulation and why don't we prefer over modulation, so वो आज क्लियर हो ही जाएगा। रिकॉर्ड हो रहा है।
अब देखो तो ये यहाँ पे ये वाला प्रोजेक्शन नहीं होना चाहिए था। हाँ ठीक है, अब अब देखो सबसे पहले मुझे देखना है कैरियर का एम्पलीट्यूड क्या है। मैक्सिमम एम्पलीट्यूड वो वन है। यहाँ पे मैं अब यहाँ पे ये दिखाने की जरूरत नहीं है, मैं तुम लोगों के रेफरेंस के लिए डाल रहा हूँ ये लाइन एक डॉटेड। यहाँ पे मेरा ने यहाँ से माइनस वन पे भी ऐसे ही जैसा पहले मुझे कैरियर, वो भी अब क्यों हम ऐसा कर रहे हैं वो आपको कल परसों पता लग जाएगा। अभी आप देखो बनाना कैसे है modulated signal, and we are drawing AM modulated signal. अब ये वन है और ये माइनस वन है, ये डॉटेड है, एग्जिस्ट नहीं करता है। अब देखो जो मेरी कैरियर थी जीरो पे बना के, वही अब मैं यहाँ वन पे बनाऊंगा। तो कैसे बनाऊंगा, वन से ऊपर जाऊंगा ऐसे, वो जीरो से जीरो पॉइंट फाइव तक गया था, ये जाएगा वन से वन पॉइंट फाइव तक, वो जीरो से पॉइंट फाइव तक नीचे आएगा, ये आएगा यहां तक, ऊपर जाएगा ऐसे, जैसे मैं मेरी मैसेज है। अब नीचे वाले साइड उल्टी बनानी है, ये जाएगा माइनस वन पॉइंट फाइव तक, ऊपर आएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव तक, यहां से जाएगा माइनस वन पॉइंट फाइव तक, यहां से आएगा ऐसे। ठीक है, यहां तक ठीक है? जरा चैट बॉक्स में बताओ। ओके गुड। अब देखो, अब सिंपली क्या करना है, जो मेरी कैरियर थी वही बनानी है। ठीक है, ये बन गई मेरी मॉड्यूलेटेड सिग्नल। अब देखो, देखो अब अगर मैं आप लोगों से पूछूं, देखो जो मेरी मैसेज सिग्नल थी ना वो थी कुछ ऐसे, मतलब message signal was like this, my message signal is like this, है कि नहीं। और जो मेरा मॉड्यूलेटेड सिग्नल का जो पॉजिटिव एनवेलप है, मॉड्यूलेटेड सिग्नल का जो पॉजिटिव एनवेलप है वो है कुछ ऐसा, मैं बोल सकता हूँ कि ये और ये मैसेज सेम है, फर्क इतना ही है कि ये जीरो पे था और ये कैरियर पे था, मैसेज सेम है। That means जब मैं जब हम डीमॉड्यूलेशन करते हैं ना, हम एक्चुअली एनवेलप डिटेक्शन करते हैं, मतलब अगर एनवेलप में मैसेज है तो हमें मैसेज अच्छे से मिलेगी। तो देखो हमने जो मॉड्यूलेटेड सिग्नल देखी, मॉड्यूलेटेड सिग्नल का पॉजिटिव एनवेलप मैसेज के बराबर है या नहीं है, इतना बताओ पहले। मॉड्यूलेटेड सिग्नल का जो पॉजिटिव एनवेलप है वो मैसेज के बराबर है या नहीं है। आप देखो मैंने पीक्स मैंने पहले ही बनाया हुआ है ना, वो मैसेज ही है ना, तो हम डिटेक्ट कर सकते हैं। अगर हम इसकी डीमॉड्यूलेशन करेंगे ना, हमें मैसेज सिग्नल आराम से वापस मिलेगी। अब जब हम Over modulation में देखेंगे ना, हमें पता चलेगा कि वहाँ पे नहीं होगा ऐसा, वहाँ पे जो एनवेलप है वो मैसेज सिग्नल के बराबर नहीं होगा। एक और चीज मैं इसमें बताना चाहता हूँ, जो हमारा फॉर एग्जाम्पल जो फॉर एग्जाम्पल जो मैक्सिमम वैल्यू है ना मॉड्यूलेटेड सिग्नल का, मैक्सिमम वैल्यू that is, उसको लिखते हैं ई मैक्स से। ई मैक्स is 1.5। और जो मिनिमम वैल्यू है ना, मिनिमम वैल्यू है ये, ये, ये वाला मिनिमम एम्पलीट्यूड, ओ सॉरी ये रब हो गया, तो मिनिमम एम्पलीट्यूड है यहाँ पे E min, that is 0.5। देखो अब देखो मुझे पता है मैसेज सिग्नल को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, जो मेरा मैसेज सिग्नल का एम्पलीट्यूड है वो क्या है, वो है 0.5। मैं मॉड्यूलेशन इंडेक्स एम और म्यू की दूसरी फॉर्मूला होती है अगर मेरे पास मॉड्यूलेटेड फॉर्म है। देखो E max minus E min divided by E max plus E min, ये मॉड्यूलेशन इंडेक्स हम निकाल सकते हैं अगर हमारे पास मॉड्यूलेटेड वेव फॉर्म है। देखो ई मैक्स है 1.5 और ई मिन है मेरा 0.5, नीचे नीचे आएगा E max 1.5 plus 0.5, 1.5 minus 0.5 is 1 और ये आएगा 2 आएगा ना, 1 बाई टू क्या आएगा 0.5 के बराबर। तो निकाला हमने मॉड्यूलेटेड वेव फॉर्म से भी मॉड्यूलेशन इंडेक्स, जो कि हमें पहले ही पता था 0.5 के बराबर है। इतना क्लियर है, चैट बॉक्स में लिखिए। क्या रिपीट करना भाई, बाकी सारे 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 मॉड्यूलेशन के बाद वाला मैंने बोला, जैसे हम, हमने यहाँ पे अगर मेरे पास मॉड्यूलेटेड सिग्नल है, मॉड्यूलेटेड मेरे पास, मुझे नहीं पता इसका मैसेज क्या है, इसका कैरियर क्या है, अगर मुझे मॉड्यूलेटेड सिग्नल से निकालना है मॉड्यूलेशन इंडेक्स, तो क्या करते हैं हम मॉड्यूलेटेड सिग्नल का देखते हैं मैक्सिमम एम्पलीट्यूड क्या है, मॉड्यूलेटेड सिग्नल का मैक्सिमम एम्पलीट्यूड क्या है, फिर देखते हैं मॉड्यूलेटेड सिग्नल का मिनिमम एम्पलीट्यूड क्या है, और उसको लिखते हैं E max minus E min divided by E max plus E min. और आपको जो वेव फॉर्म मिलेगी ना वो ऐसे नहीं होगी, तथा इसने कि ये डैश वैश ये मैंने रेफरेंस के लिए डाले हुए हैं तुम लोगों के लिए, ये वाले ये जो ऊपर ऊपर डैश है ना, ये मतलब ये जो एनवेलप मैंने बनाया हुआ है ये नहीं होगा वहां पे, वहां पे सीधी वेव फॉर्म होगी ऐसे जैसे मैं बनाऊंगा अभी, एक सेकेंड, ये तो मैं बनाने का तरीका बता रहा था, वहां पे ये डैश वैश होंगे नहीं, सीधे होगा ऐसे, कहाँ गया ये, वहां पे ऐसे होगा, रफली बना रहा हूँ, ऐसे कुछ होगा, ये ऊपर वाले डैश नहीं होगा, हमें खुद ही समझना है कि इसमें कौन सी मॉड्यूलेशन है। चलते हैं हम दूसरे केस की ओर, which is critical modulation. Critical modulation में क्या होता है जरा बताओ। देखो Critical Modulation, जरा मुझे इसका मॉड्यूलेशन इंडेक्स बताओ पहले। One, good. मॉड्यूलेशन इंडेक्स क्या होता है? Modulation index is the modulation index is the maximum amplitude of uh, message, that is 0.5, और maximum divided by maximum amplitude of carrier, यहाँ पे कैरियर का भी एम्पलीट्यूड 0.5 तो आएगा 1 के बराबर। This is Critical Modulation. अब देखिए इसके लिए मॉड्यूलेटेड वेव फॉर्म कैसे बनेगी। This is message, या जिसको हम मॉड्यूलेटिंग भी बोलते हैं, और ये है हमारा कैरियर। अब देखो, ठीक है, अब सबसे पहले हमें देखना, हमें जाना होता है, पहले हम प्रोजेक्शंस लाते हैं।
ठीक है, अब देखो सबसे पहले हम देखते हैं, हम जाते हैं ऊपर कितना, जितना कैरियर का एम्पलीट्यूड है 0.5 और यहाँ पे माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, मान लो ऐसे लाइन से डालने की ज़रूरत भी नहीं थी अब आप लोगों के लिए, ठीक है, डाली मैंने। अब जो अब जो मैसेज वहाँ ज़ीरो पे बनी थी, यहाँ पे जो ज़ीरो पे बनी थी वो अब मैं बनाऊंगा 0.5 पे, तो ऊपर जाएगा ये 0.5 जैसे मैसेज है, और नीचे आएगा कहाँ तक, यहाँ तक बराबर, यहाँ और यहाँ, यहाँ और यहाँ। अब यहाँ से भी लेकिन उल्टे साइड से, मतलब 180 डिग्री फेज शिफ्ट दे के मैसेज को बनाना है। अब हम बनाएंगे जो असली सिग्नल है वो होगी ऐसे। ठीक है, तो ये बन गई हमारी मॉड्यूलेटेड सिग्नल। अब देखो इसमें जो हमारी मॉड्यूलेटेड सिग्नल है, अब देखो अगर इसका पॉजिटिव एनवेलप देखेंगे ना, positive envelope is like this modulated में, मॉड्यूलेटेड में पॉजिटिव एनवेलप बन गया ऐसे। ये मेरा मैसेज सिग्नल ही है लेकिन थोड़ा ऊपर ही है मैसेज के, मैं, ये मुझे मैसेज ही मिल गई क्योंकि मेरी मैसेज सिग्नल भी ऐसी वेवफॉर्म है जैसा इसका पॉजिटिव एनवेलप है। तो जो मेरी वापस मिली, जो मुझे वहाँ मॉड्यूलेटेड सिग्नल है, मुझे कैरियर वापस, मुझे मैसेज सिग्नल वापस मिल रहा है। अगर मैं, अगर मैं मॉड्यूलेटेड सिग्नल का जो ये है एनवेलप देख रहा हूँ, पॉजिटिव एनवेलप देख रहा हूँ, अगर मैं पीक्स को ज्वाइन कर रहा हूँ, मुझे मैसेज सिग्नल मिल रही है। ऑल्दो हाँ थोड़ी शिफ्टेड मिल रही है, थोड़ी ऊपर की ओर शिफ्टेड है, लेकिन मुझे मैसेज सिग्नल वापस मिल गई। इसीलिए मैंने बोला था हम दो केसेस को ही प्रेफर करते हैं, चाहे वो अंडर मॉड्यूलेशन हो चाहे वो क्रिटिकल मॉड। क्रिटिकल तो वारियाह कम करा prefer, we prefer mostly under modulation, क्योंकि अंडर मॉड्यूलेशन में मेरा जो मॉड्यूलेटेड सिग्नल है क्लियरली जो उसका पॉजिटिव एनवेलप होता है वो मैसेज के एग्जैक्टली बराबर होता है। इतना क्लियर है। चलिए ओवर मॉड्यूलेशन की ओर चैट बॉक्स में लिखो।
बाकी सारे write in chat box fast. Faisal कहाँ गया? अच्छा Swat, okay good, let's move to over modulation. और हम देखेंगे कि हम ओवर मॉड्यूलेशन को क्यों नहीं प्रेफर कर रहे हैं। जरा मॉड्यूलेशन इंडेक्स लिखो, क्या आएगा इसका, जो मैंने सिग्नल दिखाई इस पे। टू, एग्जैक्टली टू, क्योंकि modulation index is actually, modulation index हुआ मैसेज सिग्नल का maximum amplitude, that's one divided by zero point five, that's equal to two. अब देखो, अब जो हम मॉड्यूलेटेड सिग्नल बनाएँगे क्या करेंगे, चलो इधर बना लेते हैं, प्रोजेक्शंस ले आता हूँ पहले, चलो इस पेन से ले आते हैं, ठीक है, प्रोजेक्शंस। और हम यहाँ से जाएँगे ऊपर कितना, जितना हमारा कैरियर है, that is zero point five, और यहाँ पे minus zero point five, zero point five पे और माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव पे ऐसे। उसके बाद 0.5 पे मैसेज सिग्नल बनानी है जो यहाँ पे 0 पे बनाई हुई थी, तो ऊपर जाएँगे 0.5 से 1, that means ये जाएगा ऊपर 1.5 तक। जरा मुझे बताओ नीचे कितना जाएँगे हम, चैट बॉक्स में बताओ नीचे कितना जाएँगे, 0.5 से कहाँ तक जाएँगे, minus zero point five, good. So will go to minus zero point five like this, और उसके बाद ऊपर जाएँगे फिर से, क्योंकि हमें मैसेज सिग्नल बनानी है, ये तो हो गया ऐसे। अब अब क्या बनाना है? अब हमें नीचे वाले साइड बनाना है। अब देखिए, ये है 0.5, यहाँ से मुझे जाना है नीचे, गया मैं, यहाँ आया माइनस वन पॉइंट फाइव, अब ऊपर जाऊँगा प्लस पॉइंट फाइव तक, ऐसे। ये ठीक है। एग्जैक्टली, वही बात तो है ना। असल में हम करते हैं जो एक प्रोसेस होता है एनवेलप डिटेक्शन, जब हम AM में जाएँगे हम पढ़ेंगे एनवेलप डिटेक्शन। देखो अब हम बनाएँगे मॉडुलेटिंग, मॉडुलेटेड सिग्नल, तो ऐसा होगा कुछ। देखो यहाँ पे ऊपर जा रहा हूं ना मैं, अब यहाँ पे क्रॉस ओवर हो गया, ऊपर वाला नीचे नीचे गया और नीचे वाला ऊपर गया, तो यहाँ पे भी मिलेगा इसको फेज शिफ्ट। ये ऊपर जाने वाला था लेकिन अब ये नीचे जाएगा। देखो यहाँ पे ये नीचे जाने वाला था, अब यहाँ पे फिर से क्रॉस ओवर हो गया। यहाँ ये ऊपर जाने वाला था, अब ये नीचे आ गया। ये जो क्रॉस ओवर हो रहे हैं ना, इसकी वजह से डिस्टॉर्शन आ रही है, इसको हम बोलते हैं cross over distortion, cross over distortion. अब देखो, अब ये मेरी जीरोथ लाइन है, ये बीच वाली, ये हाईलाइट कर रहा हूं मैं। अगर मैं पॉजिटिव पीक्स को ज्वाइन करूं ना, मुझे कुछ ऐसा मिल रहा है, ऐसा, उसके बाद ऐसा, उसके बाद फिर से ऐसा, उसके बाद ये ऐसा। क्या ये मैसेज सिग्नल के बराबर है जो मेरी इस टाइप की है, जो मेरी मैसेज सिग्नल कुछ इस टाइप की है? क्या ये एनवेलप जो मेरा पॉजिटिव एनवेलप है, क्या वो मैसेज सिग्नल के बराबर है? <clears throat> नहीं है, इसीलिए हम ओवर मॉड्यूलेशन को प्रेफर नहीं करते। असल में देखो डी मॉड्यूलेशन के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन सबसे आसान और सबसे चीप होता है एनवेलप डिटेक्शन। अगर एनवेलप डिटेक्शन हमारा आसान से आसानी से हो जाएगा तो हम बोलते हैं मॉड्यूलेशन फीजिबल है, अगर नहीं होगा तो नहीं बोलते हैं। असल में जब मॉड्यूलेटेड वेवफॉर्म देखते हैं ना हम, हम फिर देखते हैं क्या जो इसका जो एनवेलप है क्या वो मैसेज सिग्नल कैरी कर रहा है। अगर कैरी कर रहा है तो हम बोलते हैं हाँ ठीक है, गुड मॉड्यूलेशन। अगर नहीं कैरी कर रहा है that that's say it's over modulated. यहां तक सबको क्लियर है? चैट बॉक्स में पहले लिखो।
Where is Fatima? Fatima नहीं है क्लास। इमाद कहाँ है? हाशिम। ओके गुड, ठीक है। अब चलिए एक क्वेश्चन कर लेते हैं। अच्छा हाँ, वो भी तो लिख के ही था। ओके, तो the question goes like this. Question बोल रहा है कि the amplitude of AM varies between 4 volt and 1 volt. मतलब इसका मतलब है जो मेरा AM का मतलब मॉड्यूलेटेड वेव फॉर्म, जब AM लिखा हो तो इसका मतलब आप समझेंगे कि ये मॉड्यूलेटेड वेव। ये बोल रहा है इसमें E max है मेरा 4 वोल्ट और E min है मेरा 1 वोल्ट। मुझे क्या निकालना है? डेप्थ ऑफ मॉड्यूलेशन, या जिसको हम बोलते हैं मुझे परसेंटेज मॉड्यूलेशन निकालनी है। जरा मुझे बोलो, जरा कोई करके तो। I wait for 1 minute. Percentage modulation मतलब वो मॉड्यूलेशन इंडेक्स इंटू 100।
60%.
60%। हम्म, चलो मैं देख लेता हूँ। Yeah, it's 60%. Good. So what we had to do, uh, हमें सिंपली करना था यहाँ पे modulation index is E max minus E min divided by E max plus E min. वो आएगा 4 minus 1 divided by 4 plus 1, that is 3 by 5. 3 by 5 percentage modulation. या depth of modulation is 1 and the, so that's 5 1 R 5 20 R, that is 60%. ठीक है। अब देखो, अब जो हम, अब हमारे पास जो टाइप है AM के, जो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है, इसके तीन टाइप्स है।
One is the double side band full carrier, second is the double side band suppressed carrier and third is the single side band suppressed carrier. और एक होता है vestigial side band which is not very important. ये तीन इंपॉर्टेंट है। This is double side band full carrier, double side band suppressed carrier, single side band suppressed carrier. अगर नॉर्मल AM की बात करें, अभी तक जो हम पढ़ रहे थे that is double side band full carrier normal AM। उसके बाद डिफरेंट केसेस आते हैं AM के, आ, <clears throat> वो देख लेते हैं। अब देखो आज मैं आप लोगों को बताता हूँ जो double side band full carrier जो स्टार्ट कर रहे हैं हम, double side band full carrier, double side band full carrier. देखो अभी जो मैं सिग्नल बना रहा था ना आप लोगों के सामने, एक सेकंड मैं दिखाता हूँ, जो मैंने पहली सिग्नल बनाई थी अंडर मॉड्यूलेशन का, कहाँ गया, हाँ ये देखो, देखो ये जो सिग्नल है ना ये कैसे आई है, हम क्यों बना रहे थे पहले इसके जैसे जब हम बना रहे थे मॉड्यूलेटेड सिग्नल, हम क्यों ऐसा बना रहे थे कि हम पहले ये सेकंड, ओके सो हम क्यों ऐसा कर रहे थे कि हम पहले कैरियर का एम्पलीट्यूड, मतलब हम पहले वन बना रहे थे, जैसे वन मतलब ये कभी कभी जैसे कैरियर का एम्पलीट्यूड जीरो पॉइंट, पहले हम जीरो पॉइंट फाइव पता इस पे बना हुआ मैसेज सिग्नल। एक्चुअली जो मॉड्यूलेटेड सिग्नल है वो ऑब्टेन पता कैसे होती है, जो उसकी फॉर्मूला होती है वो कैसे होती है, that's obtained by like this. So double side band full carrier, जो AM होता है ना मॉड्यूलेटेड, जो मैसेज होती है मैसेज सिग्नल, उसको रिप्रेजेंट किया जाता है m of t से, मतलब कोई फंक्शन m of t, और जो कैरियर सिग्नल है, कैरियर सिग्नल उसको रिप्रेजेंट किया जाता है normally 99% of the case A subscript C cos omega C T, ठीक है, ये कैरियर सिग्नल होता है 99% ऑफ the case. जो हमारा मॉड्यूलेटेड सिग्नल है, modulated, and I am talking about double side band suppress full carrier, modulated signal जो होता है, मान लो मैं मॉड्यूलेटेड सिग्नल को एस ऑफ टी से रिप्रेजेंट करता हूं, वो आता है A C cos omega C T plus M of T into M of t into cos omega C t. ये जो होता है this is carrier, this is message into carrier. जब ऐसा हो ना, carrier into message plus carrier, we say double side band full carrier. अभी आपको समझ आया होगा कि हम क्यों ऊपर वहाँ जा रहे थे। अगर कैरियर का एम्पलीट्यूड होता था 0.5, हम क्यों 0.5 पे मैसेज बना रहे थे, क्योंकि इसमें कैरियर प्लस है, प्लस है, पता है बना हुआ मैसेज इनटू कैरियर, ठीक है। ये है formula for double side band full carrier. इतना क्लियर है चैट बॉक्स में लिखिए। अभी आप लोगों को पता चलेगा ये मतलब why do we say double side, what is carrier, why do we say full carrier, ये आपको कल इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में पता लग ही जाएगा। और साइड बैंड क्या होता है ये भी आप लोग, इसलिए next lecture is very very important. I am saying next lecture is important, important and it's it's the crux. If you, अगर आपको वो समझ में आ गया तो आगे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी मतलब कम्युनिकेशन समझने में। सो प्लीज नेक्स्ट लेक्चर मतलब करना कोशिश जो वेंसडे को है कि सारे अटेंड करो, और मतलब लाइव ही अटेंड करो, क्या इसकी कंफ्यूजन क्या है सह गि तथी दूर। एक सेकंड मैं अटेंडेंस ले रहा हूँ। आज कुछ ज़्यादा ही बच्चे हैं, फुरकान और जहांगीर, चलो ठीक है।